प्रश्मिल्ला रख्मान रिर्वहीम अस्सलाम अलेकुम जमात पंचम के प्यारे बच्चों उमीद है आप सब खेर खरीशे होंगे उर्दू की आंलाइन क्लास में आप सब बच्चों को खुशाम दीद प्यारे बच्चों आप अपनी उर्दू की किताब खोलें जैसा के कर गुजारी ठीक है आपको देख आप देख रहे हैं नजर आ रहा है वीडियो में आपको नजम हम पढ़ी थी फिर इसके बाद हमने सारे अशार पढ़े थे नजम पढ़ी थी हमको और इसकी हाल लफ्स के माईनी मैंने आपको बताए थे और अलएदा अलएदा इसकी वज यहीडियो में किताब पे जो काम था किताब का काम्छ था किताब में आपने जो काम करना था वह मैंने आपको करवाया था सफा नंबर चार नंबर पांच पे ठीक है प्यारे बच्वों नजर आ रहे है हैं आपको इसके बाद कीव देखिए अब कोपी खो अदब की आप अपनी कॉपी कोपी में आपने सबसे पहले अब हम इसकी पूरी बकाइदा मश्क करेंगे तो अदब की कॉपी में डेट में आपने सबसे पहले 20 तारिक लिखनी है 20 पांच दोहजार एकिस ठीक है यानि 20 तारीफ है और 5 महीना मई का दोहजार एकिस आप यह मश्क कर लेंगे और स्कूल लेकर आएंगे तो फिर आपको टीचर साइन यहां पर कर दिया जाएगा टीचर साइन आपके लिखिया जाएगा इसके बाद आपने बकाइदा पैरंट सिगनेचर कर आना है ठीक है अब आज हैं काम की तरफ काम में आप देखें सबसे 21 उपर आपने ब्लू मारकर के साथ नीले मारकर के साथ हेडिंग देनी है नजम आगे लिखने है हम्ड हम्ड के बाद आपने हम्ड का नाम लिखना है खुदा की शुकर गुजारी ठीक है आपने नजम लिखना है हम्ड के बाद नजम का नाम आपने लिखना है हम्ड का नाम लिखने हैं खुदाकी शुकर गुजारी आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है पिर आपनेदे देना है उन्वान उन्वान के आगे आपने लिखने है तो आपकोई वी चूरू करने से पहले छूर्ब देदे थे जिसलिए अप पहले फैरस लिखेंगे चुरू काम कि लिखेंगे इमलाग के लफास, इसके बाद अलफास माईनी, सवालाग जवाबाद, मरकजी खयार, तश्रीयाद, टीकेट मैं फिर दुराती हूँ, सबसे पहले मारकर के साथ, नीले मारकर के साथ लिखे, नजम हम्द, खुदा की शुकर गुजारी, उन्वार, फैरिस्थ, इ अलफास माईनी, सवालाग जवाबाद, मरकजी खयार, और तश्रीयार, इसके बाद आपने एंडिंग लाइन लगानी है, और बकाईदा आपने मार्जन लाइन भी लगानी है, अगले सफ़े पर आजें, अगले सफ़े पर आपने फिर इसी तरह से 20 माई 2021 लिखना है, ठीक और एक मार्जन लाइन लगानी है, मार्जन लाइन ली तो सेंपल कापी इसलिए मैंने चोटी सी लगाई है, लेकिन आपने बेकल बकाईदा खुली मार्जन लाइन इस तरह से लगानी है, जिस तरह से लाल लाइन का फासला है, ताकि अगर आप इस तरह कोई गलती भी ने प्रखक्षत है हम खुदा की शुकर गूजरी टीक है उन्मां इमला के उलफाज का धानते हैं की आपने सब से पहले इमला की ऐखाया था नही Birdsागा तरह सबसे पहले इमला के अलफाज करें जिए थिक हैं इमला के अलफार संवार के लिखें मेरे साथ अराम से लिखें वह जो इसको गौँर से सुनें, यह हम मैं से यह अलफास लिए गए हैं, बयां, सदा, बरसाथ, अनायत, बरखा, समा, एक बार फिर से सुनें, बया, सदा, बरसाथ, अनायत, बर्खा, समा मुझे उमीद है प्यारे बच्चों आज का काम आपको अच्छी तरह से जहन नशीन होगी होगा इसको खुबसूरती के सब कॉपी में लिके अगली ऑनलाइन क्लास में से आगे काम करेंगे तब तक घरों में रहें, अपना ख्यार रखें, अल्लाह अप्यूद्ध